दोस्तों बिना मावा बिना दूद आज हम बनाएंगे सिर्फ एक कप मैदे से आधा किलो बर्फी बहुत ही टेस्टी हलवाई जैसे एकदम मावा जैसा टेस्ट होगा बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा इस वीडियो में वीडियो को लास तक देखते रहे और हाँ अगर दालेंगे घी घी इसलिए डाल रहे है कि जो मैदा है उसको अच्छे तरीके से भूनना जरूरी है तो हमने यहां पे 120 ग्राम मतलब की आधा कप घी हमने यूज किया है और मैदा जो हम यूज कर रहे हैं वह एक कप मैदा यानि की डेड़ सो एक सो साट ग्राम के करीब मैद है और यह घी से थोड़ा सा जादा होना चाहिए बस बहुत जादा भी नहीं और घी की क्वांटिटी अगर आप कम करना चाते हो तो थोड़ा बहुत और कम कर सकते हो मैंने बिल्कुल नॉर्मल रखा है जैसे हलवाई के दुकान पर बनाते हैं वैसे कि वह से रखा है बस उ जैसे जैसे यह भूनता जाएगा बिल्कुल अच्छी तरह से यह घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा अभी आपको थोड़ा टाइट लग रहा होगा लेकिन जैसे जैसे इसको हम भूनेंगे यह अपने आपी घी छोड़ता जाएगा इस तरह से आप देख सकते हो कि कितना घी इसने छोड़ दिया है 2-3 मिनट हो चुके है मुझे भूनते हो इसको हलका सा कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है लेकिन थोड़ा सा हम और भूनेंगे हलका सा और कलर चेंज करेंगे ताकि बिल्कुल भी यह कच्छा न रहे खाने में अब यह देखिए 5-6 मिनट हो बिल्कुल अच्छे से खतम हो चुका है तो बस अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रखेंगे साइड में हलका सा इसको हम ठंडा होने देंगे बाद ज्यादा नहीं बस इसको 2 मिनट के लिए साइड में रखें तब तक हम एक दूसरा पैन रखेंगे इसके अंदर हम जालें एक कब चीनी मतलब की जो चीनी डालना है वो हमें मैदे से जाधा डालना है मतलब की 200 ग्राम चीनी हमने यहां पे डाला है और आधा कब पानी डाल दिया मतलब की 100 ml पानी जितना चीनी उसका आधा पानी डाल दें अच्छे से मिक्स करें एक बार उबाल आ जाए उसके मतलब की 3-4 Aah Mooss Igles होगा होगा है हम तोड़ा सा मिल्क पाउडर मतलब की 3-4 Himself कैंवे जितना हम मिल्क पाउडर डालेंगे इससे क्या होगा कि यह बर्फी जो है वो खाने में मावा जैसा लगेगा ऐसा मैदे जैसा नहीं लगेगा खाने में तो एकदम मावा वाला टेस्ट चाहिए तो थोड़ा सा milk powder इसमें डालना जरुरी है हलवाई थोड़ा जाद ही डालते हैं क्योंकि उनको sell करना होता है हमने यहाँ पे घर पे खाने के लिए बनाया है तो आप कम जादा करके milk powder डाल सकते हो और अच्छा थोड़ा और अच्छा टेस्स मलहरना चाते हो तो इसमें आप coconut powder वगरा भी mix कर सकते हो या फिर कोई dry fruit का powder वगरा भी piece case के अंदर डाल सकते हो आप चाशनी को हमें डाल देना है milk powder हमने पहले इसलिए mix किया ताकि जब चाशनी डाले तो उसकी गुठलिया ना बन जाए तो इसलिए पहले आपने mix कर लेना है मैदे में उसके बाद हम इसमें चाशनी डालेंगे तो इसमें कोई गुठलिया या लंप सोगरा नहीं बनेगा gas को बिल्कुल low flame पे रखना है एक दो मिनट के लिए इसको पकाना है दो मिनट कम से कम इसको पकाना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से बर्फी सेट होने के लिए ready हो जाए दो मिनट में ही इस तरह से पैन को छोड़ने लग जाएगा हलका सा घी छोड़ देगा तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल ready है अब हमने gas को बंद कर दिया है क्योंकि हमें पता है ये बिल्कुल ready है लिकिन जो नई लोग है जो beginners है जो पहली बार बना रहे हैं उनको कैसे पत दालते हैं आप भी डाल सकते हो अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए कहीं भी पंखे के नीचे या कहीं भी ठंडी जगा पे रख देना है ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए तब तक हम एक ट्रे इस तरह का लेंगे कोई भी बर्फी वाली ट्रे या कोई थाली वगरा पांच मिनट के लिए ठंडा किया है तो पांच मिनट में ये इस तरह से टाइट होना स्टार्ट हो चुका है ये देखिए अब ये थोड़ा थोड़ा डो जैसा बनने लग गया है और ये इस पैचुला में भी नहीं चिपक रहा है तो इसका मतलब है ये बिलकुल परफेक् के लिए बिलकुल रेडी है थोड़ा सा और इसको हम ठंडा करेंगे क्योंकि अभी ये थोड़ा सा चिप चिपा है तो थोड़ा सा ठंडा और करेंगे पांच मिनट के लिए उसके बाद हम इसको ट्रे में डालके सेट करेंगे देखिए पांच मिनट हो चुके हैं अभी ये में दुबारा से पका लें 2-3 मिनट के लिए फिर यह नहीं चिपकेगा उसके बाद हम इसको ट्रे में डालेंगे अच्छे से इसको हम फैला देंगे बिल्कुल अच्छी तरह से और जो भी थिकनेस वगरा रखना चाहें जो भी साइज रखना चाहें वैसे आप इसको रख सक लेगा अब यह वरफी सेट है बिल्कुल अच्छी से तो हम खट कर लेते हैं बर्फी बिल्क्ल ससॏफ्ट है पाओफिक्त है जैसे हलवाई की अगर आपके पास थे ही करने के लिए तो आप सेल कर ने कवको बना सकते हो हम इसको किसी बीजीम में इसके साइज में किसी भी तरह से इसके पीसे जो है वो कट कर लेंगे बहुत इसी है बिल्कुल सिंपल तरीके से इसकी कटिंग हो जाती है आप देख सकते हो कि बिल्कुल क्लीन पीसे हैं जो इसके निकल रहे हैं यह देखिए इसको हम अच्छी तरह से पहले कट कर लेंगे उसके ब लग अलग तरह से बर्फी बनती है और इसमें अलग-अलग फलेवर भी दे सकते हो तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वह बना सकते हो अगर मैं और आपको इसे तोड़ के दिखाऊंग्हों तो आप देख सकते हो कि देखने में मावा बर्फ जैसा लग रहा है खाने में बिल्कुल मा जैसा है जो दुकानों पे आप देखते है वा या फिर मिल्क पाउडर जादा होता है तो फिर पता नहीं लगता कि की मैदा गौल हुआ है तो बाकी अगर अगर आप इसे सेल करने के लिए बना रहे हो तो आप इसे थोड़ा सा मावाव अगरा इसमें और आड करके आप अच्छी तरह से इसको सेल भी कर सकते हो अगर आप डेड़ से 200 रुपए किलो भी सेल करोगे तब भी इसमें आपका फायदा ही है तो यह वर्फी हमारी बनके र अगर आपने हमारे वीडियो को अभी लाइक नहीं किये तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी जरूर दबा ले ताकि आप सभी को हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे थैंक्यू सो मच मिलते हैं नेक्स वीडियो में